दोस्तों रिजल्ट्स आ गए हैं एंड अगर आप ये वीडियो देख रहे हो then I am assuming कि मोस्ट लाइकली आपके रिजल्ट्स फेवरेबल नहीं हैं, अच्छे नहीं आए हैं। मैं इस वक्त बाहर हूँ, आप लोगों को पता ही है स्विट्जरलैंड में हूँ। मुझे हो गई है भयंकर सर्दी और बुखार, लेकिन फिर भी आई वांट टू इंश्योर कि I am here today with you to ensure जो आप लोगों का नेक्स्ट स्टेप लेना है नवंबर 23 एग्जाम्स के लिए, वो आप लोग लें। एंड इसीलिए जो मैं पॉइंट्स बोलने वाला हूँ, शायद आप लोगों को बहुत अच्छा नहीं लगेगा सुन के, बट सच्चाई होगी। एंड जिसको सीरियसली नेक्स्ट अटेम्प्ट में अपना 100% देके क्लियर करना है, वो एंड तक सुनेगा, समझेगा एंड इनको इंप्लीमेंट करना चालू करेगा। बाकी जो अभी भी अलग ही जोन में चल रहे हैं, कंफ्यूजन में चल रहे हैं, ब्लेम गेम में चल रहे हैं, probably this video won't help you. तो अगर कड़वी बात सुननी है, सच्ची बात सुननी है, लेकिन इंपैक्टफुल बात सुननी है, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। आप लोगों को नेक्स्ट क्या करना है, सबसे पहला स्टेप आपको जो करना है वो है आपको रूट कॉज करना है कि कहां आपसे चूक हो गई। रूट कॉज में ये मत बोलना कि सर इंस्टीट्यूट ने मुझे जानबूझ के फेल कर दिया, मुझे तो 60 आने थे, मुझे तो 35 ही आए, इम्पॉसिबल है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आप अपने पेपर मंगवा लो ना, पेपर मंगवा लो, देख लो, चेक कर लो, आपको भी तसल्ली मिल जाएगी। 5 मार्क्स से फेल हुए सर, 8 मार्क्स से फेल हुए सर, 10 मार्क्स से फेल हुए सर, क्या हम रीवैलिडेशन के लिए दे दें, रीवैल्यूएशन के लिए दे दें, रिकरेक्शन के लिए दे दें, आपको जो करना है करो, but accept the fact that for now you have not cleared and you will have to start preparing. Revalidation में, रिकरेक्शन में, रिकाउंटिंग में ज्यादा मार्क्स नहीं बढ़ते, very clearly I am telling you. हो सकता है इन 10,001 केस जहां पर शायद किसी का गलती से कुछ गलत हो गया होगा पेपर करेक्शन में एंड उसके मार्क्स चेंज हो जाए, otherwise it will not happen. Root cause करो and I can guarantee you 10 में से 8 बच्चे ऐसे रहेंगे जो ये मानेंगे कि हाँ सर मेरी प्रिपरेशन पिछले अटेम्प्ट के लिए 100% नहीं थी, अच्छी नहीं थी मेरी preparation sir, I should have given a little more. दो, 10 में से 2 बच्चे ऐसे रहेंगे जो बोलेंगे हाँ सर हमको पता नहीं, हमने सब किया, हार्ड वर्क किया, हमने मेहनत पूरी की, टेस्ट दिए, हमको कॉन्फिडेंस भी था, पेपर भी अच्छे गए, पर पता नहीं क्यों मार्क्स कम आ गए। उनको डीपर एनालिसिस करने की जरूरत है, शायद आपके पेपर्स मंगवा के देखने की जरूरत है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है हमको लगता है कि हम सब कुछ अच्छा कर रहे हैं, लेकिन हमारी क्वालिटी ऑफ आंसर्स या फिर स्टाइल ऑफ आंसरिंग या फिर जो क्वेश्चन पूछा गया था उसके आंसर्स हमने सही नहीं दिए हैं। रूट कॉज करो कि क्या प्रॉब्लम रही थी, जो 10 में से 8 बच्चे हैं कि कहाँ हम चूक गए। Lack of confidence, lack of motivation, lack of planning, lack of scheduling, lack of seriousness, क्या थी आपकी? पास सबको होना है रिजल्ट डे के दिन, लेकिन मेहनत तो आपने की नहीं इक्विवेलेंट, तो कैसे पास होगे? रूट कॉज करो। सेकंड है set your plan. Very important to set your plan. मैं हमेशा बोलता हूं ये, if you go out there without a plan, if you go out there without a target, you are bound to lose. 9 में से 10, 10 में से 9 बच्चे दे विल बिकम डायरेक्शनलेस अगर आप कोई थॉट प्रोसेस नहीं रख के रखे हो। मैं अपने चैनल पे प्लान्स डाल चुका हूं नवंबर 23 एग्जाम के लिए, पिछले थोड़े वीडियोस आप जाकर देखोगे तो स्केड्यूल दिया है मैंने, आगे 1-2 दिन में, 4 दिन में और मैं बना के दे दूंगा आपको 100 डेज का स्केड्यूल, ताकि आप लोगों को भी मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। सब्सक्राइब करके रख लो, बेल आइकन दबा के रखो तो नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। बट आप लोगों को एक प्लान चाहिए और उसके साथ साथ एक स्केड्यूल चाहिए लास्ट डे तक फॉलो करने के लिए। अभी गर्मा गर्मी रहेगी, नहीं सर नेक्स्ट टाइम तो देखो मैं फाड़ दूंगा, मैं चीर दूंगा, मैं रैंक लेके आऊंगा, इंस्टीट्यूट को बता दूंगा, मोहल्ले वालों को सिखा दूंगा। चार दिन के बाद फिर ठंडे पड़ जाएंगे हम लोग। मेरे को मालूम है दो महीने बाद फिर मेरे को कॉल्स आने लगेंगे मेरी पर्सनल मेंटरशिप में कि सर आपने दो महीने पहले बोला था कि सीरियस हो जाओ, उस टाइम तो मैं सोचा था सीरियस हो जाऊं, फिर मैं कहीं तो मिसगाइड हो गया सर, कहीं तो मैं और निकल गया सर, मैं फोकस नहीं कर पाया सर, अब मेरे को डर लग रहा है, बता दो चालीस दिन में कैसे पढ़ाई करके मैं क्लियर करूं। क्यों? अभी चार महीने बाकी है ना, उस सिचुएशन को आने क्यों देना है? ये सोचो, you have to consciously think of these things. अभी फेल हो गए, खत्म, फिनिश्ड, वो हो गया है। अब उसके बारे में सोच के अरे यार और थोड़ा पढ़ लेता, और थोड़ा पढ़ लेता, तो आगे और थोड़ा पढ़ लो। अब अगली बार तो ये गलती मत करो। नेक्स्ट पॉइंट है, don't think about 2024 and new syllabus कि यार शिट नेक्स्ट अटेम्प्ट क्लियर नहीं किया तो नया सिलेबस पढ़ना पड़ेगा, कैसे पढ़ाई करूंगा मैं, कैसे कन्वर्जन करूंगा मैं, क्या होगा उसमें, नवंबर छोड़ के 24 दे दूं क्या डायरेक्टली? नहीं भाई साहब, 23 नवंबर दो ओल्ड सिलेबस है, पढ़ावा है आपका, जाकर बैठो और दो उसको, पढ़ाई करो। साढ़े तीन चार महीने बचे हैं अभी। Why can't you study and you give? Tell yourself very clearly कि मैं 24 के बारे में सोचूंगा ही नहीं अभी। जो आगे ब्रिज आ रहा है उसको क्रॉस करो ना, जो ब्रिज आया ही नहीं उसको क्रॉस करके क्या मतलब है, उसको क्रॉस करके कोशिश करने की भी क्या मतलब है, कुछ भी नहीं है ना। 24 के बारे में कोई नहीं सोचेगा अभी, 23 नवंबर का अटेम्प्ट है उसके बारे में सोचेंगे हम। There are still 100 plus days to go, समझो इस बात को। एंड आप ऑलरेडी पढ़ाई करके रखे हो, आजकल इंस्टीट्यूट रिजल्ट भी जल्दी दे दे रहा है, कम से कम 10 से 12 दिन एडवांस में आने लग गया है रिजल्ट आजकल। जुलाई फर्स्ट वीक में आ गया, नहीं तो जुलाई थर्ड वीक में आता है, तो आपको 15 दिन एक्स्ट्रा मिले। Understand the value of those extra 15 days also. Don't waste time in sulking, don't waste time कि सर मैं ना एक रिवैलिडेशन के लिए देता हूँ, फिर वेट करूंगा रिवैलिडेशन का रिजल्ट आएगा तब तक। नहीं, देना है दो, लेकिन वेट मत करो। Start off with your weakest subject, अभी पढ़ाई करनी चालू करो, एक ग्रुप उठाओ, उसको टारगेट करो कि मैं डेढ़ महीने में कंप्लीट करूंगा उसकी पूरी रीस्टडी, उसके बाद नेक्स्ट ग्रुप उठा के पढ़ूंगा मैं अगले ढाई महीने के लिए, एंड रिविजन करते रहूंगा। <coughs> It shouldn't be very complex to you. Take the initiative, be serious, talk to yourself. आप ही को आगे बढ़ना पड़ेगा। अभी मेरे को क्या पड़ी है यहाँ पर बुखार में आप लोगों के साथ आकर बात करने की? मैं तो कोई क्लासेस भी नहीं बेच रहा आप लोगों को कि भाई मेरी रिवीजन क्लास ले लो, मेरी ये क्लास ले लो, मेरे कि आना पड़े जिस दिन बच्चे फेल हुए हैं ताकि थोड़ी सेल्स हो, which is also fine, teachers will do it, that is their, that is their business, they will do it. मेरा तो वो भी नहीं है। मैं आराम से यहाँ पर लेटा हुआ था, रेस्ट कर रहा था, डोलो वो पड़ी है वहां पर, डोलो वो लेकर बैठा हूँ यहाँ पर, जबकि मेरे को बाहर घूमना था, आज मैं लीव पे हूँ, लेकिन I am not doing that. बुखार है लेकिन फिर भी I want to speak to you, क्योंकि मेरे को पता है students want to clear, but आपको डायरेक्शन नहीं मिल रही है। अब डायरेक्शन मिल भी रही है तो आप उसको यूटिलाइज नहीं कर रहे हो।
ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक दिन में आप डायरेक्शन लोगे और मेहनत तो करनी पड़ेगी आपको। चार महीने क्या जिंदगी भर मेहनत करती रहनी पड़ेगी। ज्ञान नहीं बांट रहा हूं मैं, this is not, this is not अरे सर आप तो फुकट का ही ज्ञान बांट रहे हो। भाई फुकट का ज्ञान कैसे हुआ? आपको सब कुछ चाहिए। अभी मैं ट्रैवल करता हूँ, सर हमें भी आपकी तरह ट्रैवल करना है, सर हमके भी आपकी ट्रैवल, तो थोड़ी ना भाई मेरे पप्पा ने थोड़ी ना मेरे को पैसे दिए कि ये ले बेटा मेरा क्रेडिट कार्ड बैंक अकाउंट है और जा जी ले, जी ले अपनी जिंदगी। नहीं, वो भी हार्ड वर्किंग है, मैं भी हार्ड वर्किंग हूँ, काम कर रहे हैं और अपना पैसा जो कमा रहे हैं उस पर जाकर बाहर घूम रहे हैं। आपको कौन रोक रहा है? नहीं सर हम तो मिडिल क्लास फैमिली से, तो हम भी मिडिल क्लास फैमिली से ही थे, लेकिन मेहनत कहीं तो करनी पड़ेगी, खुद को डेवलप कहीं तो करना पड़ेगा, उसके लिए पढ़ाई करनी तो पड़ेगी, और कोई चारा नहीं है अपने पास। मिडिल क्लास वालों के पास यही एक उपाय है, अपने को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई ऊपर से भगवान नहीं आने वाले अपने लिए कह के कि बेटा जा ये रहा तेरा खजाना, जी ले अपनी ज़िंदगी। भगवान भी अपनी तभी मदद करेंगे जब हम खुद की मदद करने लगेंगे। I know I am getting little preachy now, थोड़ा प्रवचन बांट रहा हूँ, but understand, even if one of you out of who are listening to me understands till here and uses it, I will be happy कि यार एक बच्चा तो समझा, एक बच्चा तो क्लियर हो गया, एंड I am sure एक से ज्यादा ही बच्चे समझेंगे और क्लियर करेंगे। लाखों बच्चे फॉलो कर रहे हैं, आज तक किए ही हैं clear. But you have to be serious, you have to take the initiative, you have to run the race. आपके लिए कोई नहीं दौड़ेगा, आपके लिए कोई नहीं भागेगा भैया। सोशल मीडिया पे देखकर ये लगना कि यार मेरी भी जिंदगी उसकी तरह जल्दी हो जाए बहुत आसान है, लेकिन वहां तक पहुंचने के लिए उसने क्या किया वो भी तो आपको देखना पड़ेगा। As simple as that, guys. Come on, take it seriously, take it seriously and take it upon yourself to clear your examinations. Have a plan, have a strategy, enjoy the difficulty, enjoy the challenges. Everybody who's cleared has gone through the same challenge that you are going through. 19-21 का फर्क हो सकता है, किसी के घर में हो सकता है ज्यादा चैलेंजेस हो, किसी के घर में कम चैलेंजेस हो, बट अब है जो है, you can't change it. The only way you can change it by clearing your examinations. So then focus on it and do that. समझ रहे हो बात? समझ रहे हो बात? यहाँ तक पहुंचे हो तो कमेंट करके बताओ मेरे को कि यस सर बात समझे हैं, मुझे भी पता चले लास्ट तक कौन पहुंच रहा है, कौन सीरियस है जो ये वीडियो एंड तक देखकर समझकर उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहा है। मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी है, नीचे लिंक छोड़ दूंगा मैं, यू कैन ज्वाइन इट। वहाँ पर स्टूडेंट्स डिस्कस करते हैं क्या उनको पढ़ाई करनी है, क्या चैलेंजेस है, क्या क्वेश्चंस है, क्वेरीज है, टीचर्स अच्छे कौन है, मटेरियल कौन सा अच्छा है, सब पढ़ाई रिलेटेड डिस्कशन होती है। Join that group and start studying, as simple as that. और कोई तरीका नहीं है, बस पढ़ाई ही तरीका है इसको रीबाउंड करने का, ठीक है। समझ में आया तो लाइक कर देना, हो सके तो कमेंट कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करके रख लो। Thank you so much, see you all.